Subscribe करें Buzz2Day Tech चैनल को और बेल आइकन को दबाएँ टेक वीडियो सबसे पहले देखने के लिए।
हाय गाइस, मैं निखिल और आप देख रहे हैं Buzz2Day Tech। गाइस, आज का हमारा टाइटल है how to limit internet to other users. यानी कि सपोज हमने एक इंटरनेट कनेक्शन लगवा रखा है एक पर्टिकुलर स्पीड पे, वो राउटर के थ्रू हम तक आ रहा है और हमारे घर में अगर दो चार पाँच छः जितने भी मेंबर हैं उन तक वो स्पीड इक्वली डिवाइड हो रही है उनके यूज़ के हिसाब से। तो ऐसे में अगर सपोज आपको ज़्यादा स्पीड की ज़रूरत है तो आप limit कर सकते हैं अदर यूजर्स तक वो स्पीड अपने हिसाब से। कैसे, चलिए आपको एक डायग्राम की हेल्प से बताता हूँ। यहाँ पर यहाँ पर सपोज आपने एक आईएसपी से एक इंटरनेट कनेक्शन ले रखा है। आईएसपी है आपका इंटरनेट सर्विस प्रोवाइडर, ठीक है। ये इंटरनेट आप तक पहुंच रहा है एक वायर्ड केबल के थ्रू, चाहे वो फाइबर कनेक्शन हो या फिर आपने कोई और कनेक्शन ले रखा हो, वो आपके राउटर तक पहुंच रहा है और राउटर से जो इंटरनेट कनेक्शन पहुंच रहा है वो आपकी डिफरेंट डिफरेंट डिवाइस तक पहुंच रहा है, चाहे वो लैपटॉप हो चाहे वो मोबाइल हो, ठीक है। अब इसके बाद सपोज आपका 20 एमबीपीएस का प्लान है, जैसे कि यहाँ पे मैंने शो करा है, इंटरनेट सर्विस प्रोवाइडर से आपको 20 एमबीपीएस की स्पीड प्रोवाइड की जा रही है। अब वो स्पीड अलग-अलग डिवाइस तक वो डिवाइड हो रही है उनके यूज़ के हिसाब से, जैसे कि मैंने यहाँ पर अलग-अलग डिवाइस को अलग-अलग स्पीड यहाँ पे डिवाइड कर दी है। अब अगर आप चाहते हैं कि आपके लैपटॉप को ज़्यादा स्पीड मिले और अदर यूज़र्स को अगर सपोज इतना ज़्यादा यूज़ नहीं है इंटरनेट का इनका, तो आप इनकी स्पीड limit कर सकते हैं अपने हिसाब से। सपोज ये 5 एमबी है तो आप इसका 3 एमबीपीएस स्पीड limit कर सकते हैं, इसकी भी 3 कर सकते हैं और इसका ज़्यादा करना है तो यानी कि टोटल मिला के आपके पास अगर टोटल 20 एमबीपीएस स्पीड है तो आप इनको अपने हिसाब से डिवाइड कर सकते हैं। कैसे करेंगे चलिए बताते हैं आपको। उससे पहले आपको कुछ और जानकारी भी जानना जरूरी है। स्पीड limit करने से पहले आपको डिवाइस आइडेंटिफाई करना जरूरी है, ठीक है। डिवाइस आइडेंटिफाई मतलब आपको ये पता होना चाहिए कि आपके घर में जो जो इंटरनेट यूज कर रहा है आपके राउटर के थ्रू WiFi कनेक्शन से, तो उन सभी डिवाइसेस का आईपी एड्रेस क्या है, ठीक है। जैसे कि सपोज पहली जो डिवाइस है मेरी उसका आईपी एड्रेस ये है, दूसरी डिवाइस का ये, तीसरी डिवाइस का ये और चौथी डिवाइस का ये। इसके बाद आप एक पर्टिकुलर डिवाइस की स्पीड limit कर सकते हैं। आईपी एड्रेस कैसे फाइंड आउट करते हैं, इसके लिए मैंने आपको पिछले वीडियो में एक टूल बताया था, आप वो वीडियो देख के उस टूल का यूज ले सकते हैं। आपको आईपी एड्रेस जानने के लिए हर एक डिवाइस का यूज नहीं लेना पड़ेगा, अदरवाइज आप हर डिवाइस में आईपी एड्रेस भी चेक कर सकते हैं। सपोज अगर आपका लैपटॉप है तो अपने लैपटॉप का आईपी एड्रेस आप चेक कर सकते हैं, अगर आपका फोन है तो आप अपने फोन का आईपी एड्रेस चेक कर सकते हैं। आईपी एड्रेस डिसाइड करने के बाद कि आपको किस आईपी एड्रेस की कितनी स्पीड आपको limit करनी है वो हम टास्क परफॉर्म करेंगे। तो चलिए देखते हैं कैसे। तो चलिए सबसे पहले तो मैं आपको स्पीड टेस्ट करके बता देता हूं कि अभी मेरे पास कितना स्पीड यहां पर इंटरनेट पर आ रहा है। सपोज मेरा अभी जो राउटर है वो किसी अदर स्पीड से कनेक्ट नहीं है, मैंने अभी जस्ट रिसेंट स्पीड टेस्ट किया तो डाउनलोड स्पीड मेरे पास 21.70 एमबीपीएस आ रही है और अपलोड स्पीड इतनी आ रही है, ठीक है। मैं 20 एमबीपीएस का प्लान है, एक नॉर्मल प्लान मैं यहाँ पर यूज कर रहा हूँ, ठीक है। इसको आप वापस से टेस्ट करेंगे तो वापस से आपको यहाँ पे आउटपुट दे देगा। तो आप इस वेबसाइट पे जाके स्पीड टेस्ट डॉट नेट या फिर गूगल पे जाके किसी भी स्पीड टेस्ट वेबसाइट से अपना जो कनेक्शन है उसकी स्पीड आप मेजर कर सकते हैं। अब बात आती है कि आपको आईपी एड्रेस पता होने चाहिए डिवाइसेस के। आईपी एड्रेस जैसे कि मैंने आपको एक टूल बताया था उसकी मदद से आप पता कर सकते हैं, वो अपने ही लैपटॉप से पता कर सकते हैं कि आपके WiFi से कौन कौन से आईपी एड्रेस कनेक्टेड हैं, या फिर सपोज अगर आपको अपने लैपटॉप का आईपी एड्रेस पता करना है तो उसके लिए आप कमांड प्रॉम्प्ट का यूज ले सकते हैं। सी विंडो प्लस आर बटन दबाएंगे, सीएमडी टाइप करेंगे और इसमें आप जाएंगे और देन यहाँ पर आपको जस्ट कमांड लिखनी है आईपी कॉन्फ़िग। ठीक है, आईपी कॉन्फ़िग में आप जाएंगे तो यहाँ पर आपके पास IPv4 address आ रहा है। आपको ये जो एड्रेस नजर आ रहा है ये आपकी डिवाइस का आईपी एड्रेस है। अगर आपको फोन में टेस्ट करना है आईपी एड्रेस की आपके फोन का आईपी एड्रेस क्या है, तो आप अपने फोन में आईपी एड्रेस कुछ इस तरीके से पता कर सकते हैं। इसके लिए आपको जाना होगा अपने फोन की सेटिंग में। सेटिंग में जाएंगे, सबसे एंड में आएंगे अबाउट फोन में। अबाउट फोन में यहाँ पर आपको आपके फोन का आईपी एड्रेस यहाँ पे शो कर देगा। ठीक है, आईपी एड्रेस आप देख सकते हैं one nine two one six eight this this. ठीक है, तो ये है आपके फ़ोन का आईपी एड्रेस। इस तरीके से आप हर फ़ोन के सेटिंग में जाके आईपी एड्रेस ढूंढ सकते हैं, आपको अबाउट फ़ोन में मिल जाएगा। कुछ वर्जन में अलग अलग ऑप्शंस होते हैं तो अबाउट फ़ोन में जाके आपको आईपी एड्रेस मिलेगा। ओके, अब बात करते हैं कि किस तरीके से limit करेगा। आईपी एड्रेस हमने फाइंड आउट कर लिए, ठीक है, यहाँ पर स्पीड हमने टेस्ट कर ली कि हमारे पास टोटल स्पीड कितनी आ रही है। अब हम इसको limit करते हैं। limit करने के लिए आपको जाना होगा अपने राउटर के आईपी लॉगिन एड्रेस। ठीक है, यानी कि जो वेब इंटरफेस होता है राउटर का, यानी कि आपका सिस्टम यानी कि लैपटॉप अभी राउटर से कनेक्ट होना चाहिए और राउटर का जो आईपी लॉगिन है आप उसको लॉगिन करेंगे। कैसे लॉगिन करेंगे, इसके लिए आपको अपने राउटर का आईपी एड्रेस पता होना चाहिए, जो कि मैंने आपको टूल में बताया था, तो टूल में भी नजर आ जाएगा अगर आप उसी राउटर से कनेक्टेड है, या फिर आप कमांड की हेल्प से भी पता लगा सकते हैं। यहाँ पर आपको जब आप आईपी कॉन्फ़िग रन करते हैं तो डिफॉल्ट गेटवे यहाँ पे नजर आता है आपको one nine two one six eight one dot one. ठीक है, तो आप यहाँ से डिफॉल्ट गेटवे की हेल्प से आप ये पता लगा सकते हैं कि आपके राउटर का आईपी एड्रेस लॉगिन क्या है, या फिर अदरवाइज आपको आपके राउटर के बॉक्स पे लिखा मिल जाएगा कि आपके राउटर का आ, जो आईपी एड्रेस है वो लॉगिन एड्रेस क्या है। तो one nine two one six eight dot one dot one हमने लॉगिन कर लेते हैं यहाँ पे। ठीक है, हर राउटर का ये आईपी एड्रेस अलग अलग हो सकता है। टीपी लिंक का मैं यहाँ पे यूज़ कर रहा हूँ, डी लिंक का अलग हो सकता है, नेटगियर का अलग हो सकता है, या फिर अदर आप कोई यूज़ कर रहे हो तो वो अलग हो सकता है। यहाँ पे इसको आप पासवर्ड से, आपने जो भी पासवर्ड सेट कर रखा है उससे लॉगिन कर, करेंगे। अगर आपने अभी तक कोई भी पासवर्ड सेट नहीं कर रखा है तो इसका जो डिफॉल्ट पासवर्ड है वो होता है एडमिन, यूजर नेम भी होता है एडमिन, ठीक है, ADMIN। ठीक है, इस तरह का इंटरफेस आ गया है। टीपी लिंक मैं यूज कर रहा हूं। अगर आप कोई और अदर राउटर यूज कर रहे हैं तो आपका इंटरफेस अलग हो सकता है, लेकिन जो ऑप्शंस या फिर जो तरीका मैं आपको बताऊंगा लगभग लगभग सेम ही रहेगा। तो आपको वो ऑप्शन फाइंड आउट करना पड़ेगा अपने राउटर में। ठीक है, यहाँ पर मेरे पास ऑप्शन आ रहा है, यहाँ पे एडवांस में मैं जाऊंगा, टीपी लिंक का मैं यहाँ पे यूज कर रहा हूँ।
ठीक है, एडवांस में जाने के बाद आपके पास यहाँ पे आएगा बैंडविड्थ कंट्रोल। हालांकि अगर आपको आईपी एड्रेस पता करने हैं तो आप यहाँ से भी पता लगा सकते हैं कि आपके इस राउटर से कौन-कौन डिवाइस कनेक्टेड है। तो नेटवर्क में जाके यहाँ पे मैं लैन सेटिंग में जाता हूँ तो मुझे टोटल यहाँ पे सभी आईपी एड्रेस बता देगा और उनकी मैक आईडी भी बता देगा कि कौन-कौन से कनेक्टेड है। ठीक है, तो यहाँ पे जैसे 192 ये 0 0 0 4 0 1 0 2 0 3 ये सभी बता रहा है और उनकी मैक आईडी बता रहा है। तो आप यहाँ से भी पता लगा सकते हैं। हालांकि ये हर राउटर का अलग-अलग फीचर है, कौन कितनी इंफॉर्मेशन आपको शो करता है। ठीक है, तो यहाँ पर आपको एक ऑप्शन मिलेगा बैंडविड्थ कंट्रोल का। यहाँ पे हम बैंडविड्थ में आ गए हैं। बैंडविड्थ कंट्रोल में जाने के बाद आपके पास इस तरह की यहाँ पे इंटरफेस आ जाएगी बैंडविड्थ कंट्रोल। सबसे पहले आपको इसको अनेबल पे क्लिक करना है। अनेबल पे क्लिक करने के बाद ये मैंने यहाँ पर सेट कर रखा था पहले, अगर आपके पास सेट नहीं करा है तो आपके पास यहाँ पे ब्लैंक आएगा। यहाँ पर आपको अपनी टोटल अपस्ट्रीम बैंडविड्थ यानी कि अपलोड स्पीड यहाँ पे लिखनी है। अगर सपोज ये आपको पता होनी चाहिए आपने जिस इंटरनेट सर्विस प्रोवाइडर से कनेक्शन ले रखा है तो आपने कौन सा प्लान ले रखा है, 20 एमबीपीएस का, 25 एमबीपीएस का, 30 एमबीपीएस का, 50, 100 जीबीपीएस का, तो आपने कौन सा प्लान ले रखा है उस पर डिपेंड करेगा। या तो यहाँ पे आपको टोटल जो आपके राउटर, जो आपके राउटर तक आईएसपी से जो स्पीड आ रही है वो आपको यहाँ पे लिखनी है। सपोज मेरा प्लान है 20 एमबीपीएस का, तो मैं यहाँ पर राउंड ऑफ में यहाँ पर 20,000 यहाँ पे लिख रहा हूँ क्योंकि केबीपीएस में आ रहा है। ठीक है, एक एमबी में 1024 केबीपीएस होते हैं, हम यहाँ पे 1000 मान के चल रहे हैं, यानी कि 20 एमबी में 20,000 यहाँ पे हो गए। ठीक है, तो यहाँ पर अपलोड और डाउनलोड मैं दोनों सेम कर रहा हूँ 20 केबीपीएस, क्योंकि जो मेरा प्लान है यहाँ पर वो 20 एमबीपीएस अपलोड और 20 एमबीपीएस डाउनलोड का प्लान है, तो मैंने यहाँ पे इस हिसाब से सेट कर लिया है। ठीक है, फिर इसके बाद आपको यहाँ पर कंट्रोलिंग रूल्स आ रहा है, यहाँ पर आप ऐड करेंगे। ऐड करने के बाद यहाँ पर आपके पास कुछ ऑप्शन आ जाएंगे। आईपी रेंज, आपको उस डिवाइस की आईपी यहाँ पर लिखनी है जिस पर आपको इंटरनेट limit करना है। कैसे, यहाँ पर सपोज मुझे अपने फ़ोन का इंटरनेट limit करना है। सबसे पहले हम इसकी स्पीड चेक कर लेते हैं कि अभी इसमें करंटली कितनी स्पीड आ रही है। मैं आपको चेक करके बता देता हूँ। ये मैंने स्पीड टेस्ट यहाँ पे रन किया, आप यहाँ पे देख रहे हैं ये मैंने स्पीड टेस्ट यहाँ पे गो कर दिया है। ठीक है, गो करने के बाद स्पीड टेस्ट यहाँ पे चालू हो गया है और यहाँ पर एवरेज स्पीड जो आपके पास आ रही है वो भी आपको बता देगा। ठीक है, तो 20 एमबीपीएस यहाँ पे मेरे पास डाउनलोड स्पीड मेरी शो करी यहाँ पर, जो इस वक्त करंटली मेरे पास आ रही है, जो प्लान के अकॉर्डिंग यहाँ पर नहीं, क्योंकि प्लान के अकॉर्डिंग आपकी वेरी करती करती है डे और नाइट के हिसाब से। ठीक है, यानी कि सर्वर पर कितना लोड है उस हिसाब से आपकी स्पीड वेरी कर सकती है थोड़ी बहुत। तो यहाँ पे अपलोड स्पीड मेरे पास दिखा रहा है 10 एमबीपीएस और डाउनलोड स्पीड दिखा रहा है 20 एमबीपीएस। अब हमें इसको चेंज करना है। ठीक है, तो यहाँ पर जैसे कि मैंने आपको बताया था कि आप अपने फ़ोन का आईपी एड्रेस कैसे पता लगा सकते हैं, तो आप वैसे ही सेम पता लगाएंगे और यहाँ पर अपनी डिवाइस का आईपी एड्रेस लिख देंगे। सपोज मैं यहाँ पर अपनी डिवाइस का आईपी एड्रेस लिख रहा हूं।
ठीक है, अगर सपोज मल्टीपल डिवाइसेस हैं आपकी और आपके एक रेंज के अंदर आ रही है, सपोज जैसे 001 से लेके 004 तक की आपकी सभी डिवाइस एक अलग डिवाइसेस हैं जिनको आप मैनेज करना चाहते हैं तो वो आप यहाँ से कर सकते हैं। अदरवाइज आपकी सिंगल डिवाइस है तो आप सिंगल यहाँ पे लिख दें, या फिर आप दूसरे में भी आप सेम यहाँ पे आईपी एड्रेस लिख सकते हैं। मैं यहाँ पे सिर्फ पहले में लिख दिया है तो ऑटोमेटिकली दूसरे में आ जाएगा। पोर्ट रेंज में आपको कुछ नहीं लिखना है, प्रायोरिटी में आपको कुछ नहीं करना है। Up stream and download stream यहाँ पे आपके पास आ रही है। अप स्ट्रीम यहाँ पर आपको कितनी करनी है, मिनिमम सपोज 128 kbps में करता हूँ और मैक्सिमम करता हूँ 2048, ठीक है, यानी कि 2 Mbps यहाँ पे हो गई। ठीक है, डाउन भी मैं इतनी करता हूँ और अप डाउन में जो मैक्सिमम है मैं वो 4 Mbps कर देता हूँ, 4096। ठीक है, तो अपलोड मेरी 128 kbps लोएस्ट हो गई और हाईएस्ट हो गई 2 MB, और डाउन डाउन स्ट्रीम में 128 kbps मिनिमम हो गई और 4 Mbps हमारी मैक्सिमम हो गई। जस्ट इसको आपको एंट्री को सेव कर देना है। ठीक है, ये एंट्री सेव हो जाएगी। सेव होने के बाद आपको अनेबल पे वापस से क्लिक करना है। आपकी ये वैल्यू डली हुई होनी चाहिए, उसके बाद ही आप यहाँ पे डाल पाएंगे, क्योंकि यहाँ पर कि यहाँ पर आपके पास टोटल बैंडविड्थ पहले एंटर्ड होनी चाहिए, उसी के बाद आप इसमें एंटर कर पाएंगे, क्योंकि उसी से क्योंकि टोटल बैंडविड्थ से ऊपर नहीं जा सकता। तो यहाँ पर आपके पास सारी वैल्यू आ गई है, आईपी रेंज आ गई है, प्रायोरिटी आ गई है, अप डाउन स्टेटस। ठीक है, अब आपको इसको सेव कर देना है। सेव करने के बाद आपसे कहेगा the device will reboot, are you sure to continue. तो आपको जो राउटर है इस प्रोसेस के बाद रिबूट होगा, यानी कि रीस्टार्ट होगा। आप इसको यस कर देंगे। यस करने के बाद आपकी जो डिवाइस है वो रिबूट हो रही है। आपको ये कंप्लीट प्रोसेस का वेट करना है। आपके फ़ोन में इंटरनेट डिस्कनेक्ट होके ऑटोमेटिकली वापस से कनेक्ट होगा। ठीक है, तो आपका यहाँ पर जो राउटर है वो रीस्टार्ट हो चुका है। आ, मेरे फ़ोन में यहाँ पे इंटरनेट वापस से कनेक्ट हो चुका है। चलिए मैं इस बार स्पीड टेस्ट करता हूँ। जैसे कि मैंने आपको इससे पहले बताया था तो 20 Mbps मैक्सिमम स्पीड आ रही थी। अब की बार मैंने डाउनलोड स्पीड को मैक्सिमम 4 Mbps कर दिया, तो 4 Mbps तक की स्पीड आनी चाहिए। स्पीड टेस्ट करता हूँ। WiFi से मेरा जो फ़ोन है वो कनेक्टेड है, आप ऊपर आइकन देख रहे हैं। मैंने रन करा यहाँ पे स्पीड टेस्ट, तो आप देख सकते हैं यहाँ पे जो स्पीड है वो limit हो गई है। अब तीन और चार से ऊपर ही नहीं जा रही है। ठीक है, तो मैंने यानी कि अपने फोन के आईपी एड्रेस की यहाँ पे स्पीड limit कर दी है। ओके, तो आपने देखा कि 3.16 Mbps यहाँ पर आ रही है और अपलोड स्पीड भी देखिए, मैंने वहां पर 2 Mbps मैक्सिमम करा था, तो यहाँ से 2 से ऊपर नहीं जा रहा है। आप देख सकते हैं यहाँ पे मेरे फोन की ही स्क्रीन है ये।
ठीक है, तो यहाँ पर आपने देखा कि 3.16 डाउनलोडेड और अपलोड यहाँ पर आ रही है आपकी 1.97। इसको हम अपने सिस्टम में भी चेक कर लेते हैं कि हमारे सिस्टम में क्या स्पीड आ रही है। इसको हम नेट को वापस से कनेक्ट करते हैं तो यहाँ पे आप देख रहे हैं मेरे सिस्टम में अब 18-19 एमबीपीएस तक की यहाँ पे स्पीड आ रही है, यानी कि मेरे लैपटॉप में फुल स्पीड मुझे मिल रही है और फ़ोन में मैंने स्पीड को limit कर दिया है। तो इस तरीके से आप भी एक पर्टिकुलर डिवाइस में इंटरनेट की स्पीड आप limit कर सकते हैं। ठीक है, अब इसको सपोज वापस से अगर आपको गेन करना हो तो जस्ट हम वापस से राउटर का लॉगिन करेंगे, पासवर्ड एंटर करेंगे। इसमें पासवर्ड एंटर करने पर यहाँ पर आप जाएंगे एडवांस में, देन बैंडविड्थ कंट्रोल। अगर आपको और डिवाइस ऐड करनी है तो ऐड पे क्लिक करेंगे और उसका आईपी एड्रेस यहाँ पे डाल देंगे। ठीक है, अगर आपको और डिवाइस यहाँ पर कनेक्ट नहीं करनी है और जो पहले से डिवाइस ऐड है उसको आपको डिलीट करना है तो आप यहाँ से डिलीट कर सकते हैं। ठीक है, आपके पास डिलीट का ऑप्शन आ रहा है। और अगर आपको डिलीट नहीं करना है तो आप जस्ट यहाँ से डिसेबल कर देंगे तो वो आपकी जो स्पीड limit है वो डिसेबल हो जाएगी। ठीक है, और यहाँ पर से अगर आपके पास मल्टीपल ऑप्शन होते हैं तो आप जो अनेबल करना हो उसको आप चेक करके यहाँ से स्टेटस डिसेबल और अनेबल कर सकते हैं। तो यहाँ पर आपको मल्टीपल ऑप्शन मिल जाते हैं। ये डिपेंड करेगा आपके राउटर के इंटरफेस पे और राउटर के फीचर पे, आपके राउटर ने प्रोवाइड कर रखा हो तो। ठीक है, तो सपोज मैं इसको डिलीट कर देता हूँ, यहाँ पर मुझे ज़रूरत नहीं है स्पीड limit की, और वापस से मैं इसको सेव कर देता हूँ और येस कर देता हूँ, और तो मेरा जो वापस से सिस्टम है पहले की तरह वर्क करना लगेगा। सभी सिस्टम में, सभी डिवाइसेस में वापस से मेरी स्पीड वापस से रिगेन हो जाएगी। तो इस तरीके से आप डिफरेंट डिफरेंट डिवाइस पर स्पीड को, इंटरनेट की स्पीड को limit कर सकते हैं और यूज़ कर सकते हैं। टीपी लिंक के अलावा अगर आपके पास डी लिंक या फिर नेट गियर का आपके पास राउटर हो तो इस तरह से आपको ऑप्शन मिल जाएगा बैंडविड्थ कंट्रोल का, जो मैं आपको यहाँ पे शो कर रहा हूँ, उसका आप यूज़ ले सकते हैं। अदरवाइज आप गूगल पे सर्च कर सकते हैं कि बैंडविड्थ कंट्रोल और अपने राउटर का नेम लिख के, तो आप उस हिसाब से अपने मैनुअल के हिसाब से, राउटर के मैनुअल के हिसाब से आप वो ऑप्शन पा सकते हैं। तो दोस्तों ये था तरीका इंटरनेट स्पीड को limit करने का अदर यूजर तक। वीडियो अच्छा लगा हो तो, इन्फॉर्मेशन अच्छी लगी तो लाइक कीजिएगा, कमेंट करके बताइएगा कि आपको इन्फॉर्मेशन कैसी लगी। मिलते रहेंगे आपसे और भी जानकारी के साथ। आपने चैनल Subscribe नहीं किया तो Subscribe कर लीजिए और बेल आइकन प्रेस करना ना भूलिएगा और देखते रहें Buzz2Day Tech। धन्यवाद। जय।